मोदी जब पहली बार गुजरात के मुख्यमंत्री बनने की तैयारी कर रहे थे, इधर सिसोदिया और केजरीवाल की दिल्ली में पहली मुलाकात हुई थी। सिसोदिया केजरीवाल के पास पत्रकार बनकर पहुंचे थे। उस दिन ऐसा क्या हुआ था कि केजरीवाल और सिसोदिया दोनों ने नौकरी छोड़ दी थी। स्कूल मास्टर के बेटे मनीष सिसोदिया की दोस्ती इनकम टैक्स ऑफिसर केजरीवाल से कैसे हुई थी? फिर एक मुख्यमंत्री बना और दूसरा मुख्यमंत्री। कहानी बहुत अजीब है। जो अरविंद केजरीवाल कभी इनकम टैक्स ऑफिसर के अधिकारी बनकर लोगों के यहां छापा मारा करते थे, आज उनके यहां ही छापे पड़ रहे हैं। जो मनीष सिसोदिया कभी केजरीवाल को फंसाने के लिए खुफिया रिपोर्ट बनाने पहुंचे थे, लेकिन इस रिपोर्ट ने केजरीवाल और सिसोदिया की जिंदगी ही बदल दी। ये कहानी एक पत्रकार मनीष सिसोदिया की और income tax officer Arvind Kejriwal की, जो इस वक्त दिल्ली में एक मुख्यमंत्री है और दूसरा उप मुख्यमंत्री है। मनीष सिसोदिया दिल्ली नहीं बल्कि उत्तर प्रदेश के हापुड़ जिले के रहने वाले हैं। मनीष सिसोदिया के पिता एक सरकारी स्कूल में मास्टर थे। मनीष सिसोदिया ने एक दिन अपने पिता से कहा, दिल्ली जाकर मुझे पत्रकार बनना है, और इस तरह से पहली बार सिसोदिया दिल्ली के लिए रवाना हुए थे। उन्नीस सौ अट्ठानवे के आसपास की बात है जब अरविंद केजरीवाल इनकम टैक्स विभाग में काम किया करते थे। इधर मनीष सिसोदिया को जी न्यूज में नौकरी मिल गई। अरविंद केजरीवाल इनकम टैक्स ऑफिसर तो थे, लेकिन उनका मन नहीं लगता था। बतौर अधिकारी काम करते हुए भी अरविंद केजरीवाल ने दिल्ली की झुग्गी झोपड़ियों में रहने वाले लोगों की मदद की और उनकी बेहतरी के लिए काम करना शुरू किया। उन्नीस सौ अट्ठानवे में जब केजरीवाल ने परिवर्तन नाम के एन जी ओ और वेबसाइट की शुरुआत की, एक दिन इसके बारे में जी न्यूज में काम कर रहे पत्रकार सिसोदिया को खबर मिलती है। अरविंद केजरीवाल के इस एन जी ओ में क्या होता है, इसके बारे में जानने के लिए सिसोदिया ने एक स्टोरी की और इसी दौरान केजरीवाल और सिसोदिया की पहली बार मुलाकात हुई। मनीष सिसोदिया और केजरीवाल का जब यह चैप्टर दिल्ली में चल रहा था, दूसरा चैप्टर मोदी शाह का गुजरात में खुला हुआ था। दो हज़ार बारह के बाद से जिस तरह से दिल्ली में कांग्रेस की शीला दीक्षित सरकार के खिलाफ बगावत लोगों के अंदर हुई थी, ठीक उसी तरह से दो हज़ार एक में गुजरात के अंदर बी जे पी के मुख्यमंत्री रहे शंकर सिंह के खिलाफ बगावत शुरू हो गई थी। इसके बाद सात अक्टूबर दो हज़ार एक को पहली बार नरेंद्र मोदी को गुजरात का मुख्यमंत्री बना दिया गया। इस खबर को भी मनीष सिसोदिया ने कवर किया और राजनीति की बारीकियों को समझने लगे। बी बी सी की एक रिपोर्ट के मुताबिक मनीष सिसोदिया को केजरीवाल का काम इतना ज्यादा पसंद आया कि उन्होंने केजरीवाल से जुड़ने के लिए साल दो हज़ार पाँच में पत्रकारिता की नौकरी छोड़ दी। मनीष सिसोदिया के बाद अरविंद केजरीवाल ने भी इनकम टैक्स विभाग से दो हज़ार छह में नौकरी छोड़ दी और फिर इस तरह से मोदी शाह की तरह ही सिसोदिया और केजरीवाल की जोड़ी बनी। मनीष सिसोदिया ने शायद कभी नहीं सोचा रहा होगा कि एक दिन वो दिल्ली के उप मुख्यमंत्री बन जाएंगे, लेकिन साल दो हज़ार बारह में जब मोदी शाह गुजरात से दिल्ली की सत्ता संभालने की तैयारी कर रहे थे, उसी दौरान दिल्ली में कुछ ऐसा हुआ कि केजरीवाल और सिसोदिया की जिंदगी बदल गई। साल दो हज़ार ग्यारह में अन्ना हजारे ने कांग्रेस सरकार के खिलाफ इंडिया अगेंस्ट करप्शन आंदोलन की शुरुआत की। इसमें अरविंद केजरीवाल, मनीष सिसोदिया और उनके कुछ और साथी प्रमुख रूप से शामिल थे। अन्ना हजारे का यह आंदोलन कुछ दिनों में ही पूरे देश की आवाज बन गया।
मनीष सिसोदिया और केजरीवाल ने इस मौके को समझा और छब्बीस नवंबर दो हज़ार बारह को आम आदमी पार्टी का गठन कर दिया। अन्ना हजारे इस पार्टी के गठन से खुश नहीं थे, लेकिन सिसोदिया और केजरीवाल की जोड़ी ने साबित कर दिया कि उनका फैसला सही था। दो हज़ार चौदह में जब मोदी पहली बार प्रधानमंत्री बनकर दिल्ली की कुर्सी में बैठे थे, उसके कुछ महीने पहले ही अरविंद केजरीवाल दिल्ली के मुख्यमंत्री बन गए थे और फिर मनीष सिसोदिया उप मुख्यमंत्री बने। जानकार मानते हैं कि केजरीवाल गुट को यह लगता है कि अगर गुजरात से आकर मोदी शाह देश को चला सकते हैं, फिर वो दिल्ली में रहकर सिसोदिया के साथ मिलकर मोदी शाह की कुर्सी पर क्यों नहीं बैठ सकते हैं। मनीष सिसोदिया और केजरीवाल का आरोप है कि उनको रोकने के खातिर ही मोदी शाह उनकी सरकार के मंत्रियों को जेल भेज रहे हैं। इसके साथ ही सी बी आई और ई डी की जांच कराई जा रही है। लेकिन क्या आपको भी लगता है कि सिसोदिया और केजरीवाल पर सिर्फ बदले की भावना के लिए कार्रवाई हो रही है? अपनी राय आप कमेंट बॉक्स पर लिखकर जरूर बताएं। योग युग के लिए ब्यूरो रिपोर्ट।